शुरू करते हैं आज अगरू से। अगरू एक्यूलेरिया एग्लोचा बोटेनिकल नेम है, फैमिली है थाइमेलेसी फैमिली है, प्रिया है। अगरू लो है, कर्मिज, कर्मिज जगत, अनार्यक, प्रवर, जोकंग और योगज। आपको जो टेबल में बताया गया है बिल्कुल सही बताया गया है, उतना भी करोगे तो भी सफिशियंट है। इसमें तो बस ये है कि दस नंबर में आता तो एक्स्ट्रा मैटर कैसे लिखना है। क्षेत्रीय नाम है इसका अगर, इसको बोलते हैं इंग्लिश के अंदर एगले वुड। स्वरूप होता है इसका एक वृक्ष होता है सदा हरित, हमेशा हरा रहने वाला वृक्ष होता है। पुराने वृक्षों के अंत में काष्ठ कीटजत होने से कृष्णवर्णी गंध सार, गंधयुक्त सार इसमें निकलता है। पत्र दो से तीन इंच लंबे पत्र होते हैं। पुष्प श्वेत होता है। फल एक से दो इंच लंबे होते हैं। परीक्षा, इसकी परीक्षा करते हैं कि शुद्ध है या अशुद्ध है। इसकी परीक्षा कैसे करनी है? इसकी परीक्षा अगरू वो अच्छा होता है जो पानी में डूब जाता है, वो उत्तम माना जाता है। जातीय है मतलब कि एक तरह से आप बोल सकते हैं इसके प्रकार, <coughs> सॉरी, चार प्रकार का होता है, कृष्णागुरु, काष्ठ अगरू, दाह अगरू और मांगल्य अगरू। इसमें सब चारों में से जो मांगल्य अगरू होता है वो सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। रस पंचक हम पढ़ चुके हैं। रस है कटु तिक्त, वीर्य है उष्ण, गुण है लघु और वृक्ष विपाक है कटु। तो एक तरह से हुआ कटु तिक्त रस, उष्ण वीर्य, विपाक में कटु, ये हुआ और यही पढ़ा है हमने। कर्म आमयिक प्रयोग, इसके कर्म के साथ इसका आमयिक प्रयोग कौन कौन से रोगों में इसका प्रयोग करते हैं। कफ वात शामक होता है, नाड़ी उत्तेजक, दीपन पाचन होने से अग्निमांद्य में तथा आम दोष में उपयोगी होता है। हृदय उत्तेजक तथा रक्त विकारों में उपयोगी होता है। हृदय जो होता है उसे उत्तेजक करने वाला होता है। उत्तम शीत प्रशमन होता है। शीत प्रशमन मतलब ठंड को रोकता है। बल्य होता है, रसायन होने से दुर्बलता में उपयोगी होता है, कफ को नष्ट करने वाला, श्वास हर रोगों में होने से श्वास कास में उपयोगी होता है। ज्वर में इसका फांट पिलाने से तृष्णा कम हो जाती है। पानी देना। तृष्णा कम हो जाती है। त्वचा रोगों में अगरू का लेप करना फायदेमंद होता है और अगरू का लेप त्वचा रोगों में किया जाता है। दाह में अगरू का लेप करना लगाने पर लाभ मिलता है। श्वास कास हिक्का में भी अगरू का तेल क्या होता है, उपयोगी होता है, क्योंकि ये कफ का शमन करने वाला होता है इसलिए। और ये क्या है, सभी प्राण स्रोतस की व्याधियां होती हैं।
और उष्ण वीर्य से इनका शमन करता है। शरीर को सुगंधित करना, अगरू, कर्पूर, केसर, लोहबान जिसकी धूपन करते हैं, धूपन कर्म करते हैं घरों में, नागरमोथा, इसको बराबर मात्रा में लेकर बारीक पीसना है, इससे क्या होता है, दुर्गंध का नाश होता है। शीत प्रशमन होने से शीत ज्वर में इसका लेप किया जाता है। विशिष्ट योग है इसका अगरुवादी तेल। प्रयोजांग है अगरू का कांड सार तेल काम में लेते हैं और इसका वृक्ष होता है। मात्रा चूर्ण लेना है अगर इसका तो एक से तीन ग्राम लेना है और तेल लेना है तो दो से चार बिंदु लेना है, बूंद लेना है। रासायनिक संगठन ये है इंपॉर्टेंट। सेस्क्यूरेटेपिन नामक अल्कोहल में विलय होने वाला पदार्थ इसमें मुख्यतः पाया जाता है। जो जो इंपॉर्टेंट होगा मैं साथ ही साथ बताती चलूंगी।